इन्वेस्टिंग की दुनिया में ETFs बहुत पॉपुलैरिटी गेन कर रहे हैं और I am pretty sure कि आपने ETFs का नाम ज़रूर सुना होगा। बहुत से इन्वेस्टर्स ETFs की तरफ लगातार अट्रैक्ट हो रहे हैं और अपना काफ़ी पैसा ETFs में इन्वेस्ट भी कर रहे हैं, क्योंकि ETFs में कुछ ऐसा अलग सा है जो कि Index Funds में नहीं है। अब ये अलग सा आपके लिए या फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए बेनिफिशियल है भी या नहीं है, यही हमें आज के इस वीडियो में समझना है। वैसे अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है रंजन और इस चैनल का नाम है YourEverydayGuide, जहाँ पर मैं फाइनेंस और मनी से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो शेयर करता हूँ। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, मैं सबसे पहले बहुत ही आसान शब्दों में आप लोगों को ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि Index Funds क्या होते हैं और ETFs क्या होते हैं, क्योंकि जब तक आप इन दोनों ही ऑप्शंस को बेसिक लेवल पर ठीक से नहीं समझेंगे, हो सकता है कि आगे आने वाली चीज़ें आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर ना हो पाएँ। क्योंकि जनरली होता क्या है कि लोग वीडियोज़ को स्किप कर करके आधी अधूरी बात समझ लेते हैं और वीडियो के लास्ट तक आते आते अपना एक परसेप्शन बना लेते हैं कि ये सही है या वो सही है। तो ऐसा आपके साथ ना हो, इसलिए इन दोनों ही ऑप्शंस को ठीक से समझ लीजिए। तो इससे पहले कि हम ETFs की बात करें, हम सबसे पहले बात करते हैं कि Index Funds क्या होते हैं। तो Index Funds एक खास तरह के म्यूचुअल फंड्स होते हैं जिनको पैसिव कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि Index Funds को एक्टिवली मैनेज करने की जरूरत नहीं होती जैसा कि एक्टिव फंड्स के केस में होता है। एक्टिव फंड्स को मैनेज करने के लिए एक, दो या फिर मल्टीपल फंड मैनेजर्स की रिक्वायरमेंट होती है और उनकी पूरी टीम की रिक्वायरमेंट होती है, जो ये डिसाइड करते हैं कि किसी भी एक्टिव फंड के अंदर कौन से स्टॉक्स आएंगे, कौन से स्टॉक्स बाहर जाएंगे और कब इनको रीबैलेंसिंग की जरूरत है। लेकिन Index Funds का केस अलग होता है। Index Fund सिर्फ और सिर्फ इंडेक्सेस को ट्रैक करते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मैं किसी भी निफ्टी फिफ्टी Index Fund की बात करता हूँ, फिर चाहे वो आईसीआईसीआई बैंक का हो, एचडीएफसी बैंक का हो, एसबीआई बैंक का हो, ये सभी Index Fund सिर्फ और सिर्फ निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स को ही ट्रैक करते हैं। ट्रैक करने का मतलब है कि जो भी होल्डिंग्स निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स के अंदर आती हैं, जिस भी परसेंटेज में वो होल्डिंग्स आती हैं, एग्जैक्टली सेम चीज़, सेम होल्डिंग, सेम परसेंटेज के साथ आपको एक Index Fund के अंदर मिल जाएंगी। हाँ, बस जस्ट टू मेंशन, हर एक Index Funds में थोड़ा सा ट्रैकिंग एरर जरूर होता है, लेकिन ये ट्रैकिंग एरर बहुत कम होता है, जिसको आप अभी के लिए इग्नोर कर सकते हैं। अब क्योंकि Index Funds किसी इंडेक्स को ट्रैक करते हैं, यानी कि जैसा इंडेक्स परफॉर्म करेगा सेम वैसे ही आपका Index Fund भी परफॉर्म करेगा। आप चाहे H D F C Index Fund में पैसा डाल दीजिए या फिर एस बी आई में डाल दीजिए या फिर आई सी आई सी आई बैंक के किसी भी निफ्टी फिफ्टी Index Fund में अपना पैसा डाल दीजिए, तीनों ही फंड से आपको बिल्कुल सिमिलर रिटर्न्स ही मिलेंगे। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के पर्सपेक्टिव से Index Funds को एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन माना जाता है। और अगर मैं यहाँ पर एक और चीज़ मेंशन करना चाहूँ तो जैसे कि हम जानते ही हैं कि Index Funds के अंदर किसी भी एक्टिव फंड मैनेजर की रिक्वायरमेंट नहीं होती या फिर एक टीम की रिक्वायरमेंट नहीं होती, इसलिए Index Funds के जो एक्सपेंसेस होते हैं ये काफ़ी कम होते हैं। यानी कि Index Funds का जो एक्सपेंस रेशियो होता है ये comparative to active mutual funds ये बहुत कम होता है, जिसकी वजह से अगेन जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स होते हैं ये लोग अपना पैसा Index Funds में इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं। अगर आप Index Funds और एक्टिव फंड्स के बीच में और भी ज़्यादा डिटेल्ड और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो मैंने इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, ये वाली वीडियो आप चेक कर सकते हैं, जहाँ पर आपके जो डाउट्स हैं वो बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। तो बेसिक लेवल पे Index Funds को तो हमने समझ लिया है, अब हम बात करते हैं ETFs की। ETF का मतलब है Exchange traded funds, यानी कि ये वो Index Funds हैं जिनको आप एक्सचेंज पे ट्रेड कर सकते हैं, बाय एंड सेल कर सकते हैं using a demat account in live market session. यानी कि जैसे आप किसी पर्टिकुलर स्टॉक को बाय और सेल करते हैं, बिल्कुल सेम उसी तरीके से आप एक ETF को भी लाइव मार्केट में बाय और सेल कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि ETFs internally index funds की तरह ही होते हैं, जैसे एक Index Fund किसी पर्टिकुलर इंडेक्स को ट्रैक करता है, सेम उसी तरीके से ETFs भी किसी पर्टिकुलर इंडेक्स को ही ट्रैक करते हैं। तो फंडामेंटली Index Funds और ETFs के बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो ये तो हो गई सिंपल शब्दों में मोटी-मोटी जानकारी कि Index Funds क्या होते हैं और ETFs क्या होते हैं। अब हम देख लेते हैं इन दोनों के बीच में डिटेल्ड कंपैरिजन, और हम ये भी देखेंगे कि इन दोनों में से ज़्यादा बेटर क्या है। तो इस वीडियो को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक स्कोर कार्ड लेके चल रहा हूँ। इस स्कोर कार्ड के अंदर एक तरफ है Index Funds, दूसरी तरफ है ETFs। तो जैसे जैसे डिफरेंट पैरामीटर्स के बेसिस पे हम इन दोनों को कंपेयर करते चलेंगे, कंपैरिजन के साथ साथ मैं इन दोनों को एक एक पॉइंट भी देता चलूंगा। इनिशियली दोनों का ही स्कोर जीरो है, तो फाइनली हम देखेंगे कि इन दोनों में से विनर कौन है। तो कंपैरिजन में सबसे पहला पॉइंट आता है फंक्शनिंग का, और जैसा कि हम जान ही चुके हैं कि Index Funds और ETFs दोनों ही एक इंडेक्स को ट्रैक करते हैं। फंक्शनिंग के बेसिस पे दोनों में डिफरेंस नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर दोनों को ही एक एक पॉइंट दूंगा। अगली हम बात करते हैं मैनेजमेंट की, तो ये बात भी हम जान चुके हैं कि दोनों ही पैसिवली मैनेज फंड्स होते हैं, दोनों को ही एक्टिवली मैनेज करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती, इसलिए मैं यहाँ पर दोनों को ही एक एक पॉइंट और दूंगा। थर्ड पॉइंट हमारे पास आता है एक्सपेंसेस का। तो अगर मैं इन दोनों के ही एक्सपेंस रेशियो को कंपेयर करता हूँ तो जो Index Funds होते हैं इनका एक्सपेंस रेशियो थोड़ा सा ज़्यादा होता है कंपैरेटिव टू ETFs। तो एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आईसीआईसीआई बैंक के निफ्टी फिफ्टी Index Fund की बात करता हूं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है 0.17% का। वहीं अगर मैं आईसीआईसीआई के निफ्टी ETF की बात करता हूं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है 0.05% का, यानी कि डिफरेंस यहाँ पर 0.12% का आ जाता है। सिमिलरली जो दूसरी AMCs हैं, अगर आप उनके Index Funds और उन्हीं के ETFs के बीच में कंपैरिजन देखेंगे तो एक्सपेंस रेशियो हमेशा आपको Index Fund का ही ज़्यादा दिखेगा कंपैरेटिव टू ETFs। तो इस वाले पॉइंट का विनर मेरे ख्याल से मैं ETF को रखूंगा, तो हम देंगे ETF को एक पॉइंट और Index Fund को हम देंगे जीरो। अगली हम बात करते हैं मिनिमम इन्वेस्टमेंट की। तो एक Index Fund की जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट होती है ये जनरली सौ या पाँच सौ रुपये के आसपास की होती है। बहुत ही कम ऐसे Index Funds होंगे जिनकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट पाँच सौ रुपये से ज़्यादा होगी। वहीं अगर हम ETF की बात करते हैं तो ETF को आप बाय करते हैं रियल टाइम एनएवी पे। फॉर एग्जाम्पल लाइव मार्केट में अगर किसी ETF का रियल टाइम एनएवी चल रहा है वन सिक्सटी रुपीज़ का, यानी कि आप उसके सिंगल यूनिट बाय कर सकते हैं वन सिक्सटी रुपीज़ में। अगर आप उसके दो यूनिट बाय करना चाहते हैं तो दो यूनिट आपको मिलेंगे ऑब्वियसली थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ में। तो अब क्योंकि दोनों में ही जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है ये काफ़ी कम है, तो मेरे ख्याल से मुझे यहाँ पर दोनों को ही एक एक पॉइंट देना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं एग्जिट लोड की, तो एक Index Fund में कोई भी एग्जिट लोड नहीं होता। वहीं अगर हम ETF की बात करते हैं तो ETFs के अंदर भी कोई भी एग्जिट लोड नहीं होता। तो इस पॉइंट में भी मैं यहाँ पर दोनों को ही एक एक पॉइंट दूंगा। अगली हम बात करते हैं ब्रोकरेज चार्जेस की। तो एक Index Fund को बाय और सेल करने के लिए आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्ज पे नहीं करना होता। लेकिन अगर हम ETFs की बात करते हैं तो एक ETF क्योंकि स्टॉक की तरह ही ट्रेड होता है Stocks में ब्रोकरेज चार्ज लगती है, इसलिए ETFs में भी आपको ब्रोकरेज चार्ज पे करनी पड़ सकती है। डिपेंड करता है कि आपका ब्रोकर कौन है। तो जब भी आप किसी ETF को बाय करेंगे या सेल करेंगे, आपको यहाँ पर एक ब्रोकरेज चार्ज पे करनी पड़ सकती है। ब्रोकरेज चार्जेस के साथ साथ उसके ऊपर एक्सचेंज फ़ीस भी होती है, उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी भी होती है, उसके ऊपर जीएसटी भी होती है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा अमाउंट पे करना पड़ सकता है। तो इस वाले कंपेरिजन में मैं एक पॉइंट दूँगा यहाँ पर Index Funds को, क्योंकि यहाँ पर कोई भी एडिशनल कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं होती। नेक्स्ट हम बात करते हैं एनएवी की। तो Index Funds का जो एनएवी होता है, ये कैलकुलेट होता है end of the trading day session. वहीं जैसे कि हम जानते हैं कि एक ETF का जो एनएवी होता है, ये एक रियल टाइम एनएवी होता है। जैसे कि एक स्टॉक का प्राइस जो है वो रियल टाइम फ्लक्चुएट करता है, सेम उसी तरीके से एक ETF का एनएवी भी रियल टाइम में फ्लक्चुएट करता है। तो जब भी आप अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं किसी Index Fund में, तो आपको जो एनएवी मिलता है वो मिलता है एंड ऑफ द डे का। लेकिन जब भी आप अपना पैसा डालते हैं किसी ETF में, जब भी आप किसी ETF को बाय करते हैं, अब क्योंकि आप ETF को लाइव मार्केट में ही बाय कर सकते हैं, इसलिए आपको जो एनएवी मिलता है वो आपको रियल टाइम लाइव मार्केट का ही एनएवी मिलता है। अब क्योंकि यहाँ पर आपको एक ट्रांसपेरेंसी मिल जाती है विद रिस्पेक्ट टू एनएवी, इसलिए मैं यहाँ पर ETF को एक पॉइंट और दूँगा। अगर हम परफॉर्मेंस या फिर रिटर्न्स की बात करते हैं तो ये बात हम जान ही चुके हैं कि दोनों की परफॉर्मेंस सिमिलर होती है, क्योंकि दोनों ही एक इंडेक्स को ट्रैक करते हैं, इसलिए मैं दोनों को ही यहाँ पर वन वन पॉइंट दूँगा। अगली हम बात करते हैं इन्वेस्टिंग थ्रू एसआईपी। तो आप एक Index Fund में एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन एक ETF के अंदर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट नहीं कर सकते, आपको मैनुअली जाके किसी ETF को बाय करना होगा। अब क्योंकि Index Funds को आप ऑटोमेट कर सकते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी एसआईपी ऑटोमेटिकली डिडक्ट होती रहे, इसलिए Index Funds इस वाले पॉइंट का विनर बन जाते हैं और मैं यहाँ पर Index Fund को एक पॉइंट और दूँगा। नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट आता है इन्वेस्टिंग ऑप्शन का। तो एक Index Fund में इन्वेस्ट करने के लिए आपको किसी भी डीमैट अकाउंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, आपको किसी भी ब्रोकर के थ्रू या किसी भी बैंक के थ्रू कोई भी डीमैट अकाउंट खुलवाना नहीं पड़ेगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम ETFs की बात करते हैं तो ETFs में इन्वेस्ट करने के लिए आपके पास एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। अब क्योंकि डीमैट अकाउंट का एक ईयरली चार्ज भी होता है जो कि आपको as an additional fee pay करनी पड़ सकती है ETFs के केस में, जो कि आपको Index Funds के केस में पे नहीं करना। तो अगेन यहाँ पर मैं एक पॉइंट दूंगा Index Funds को। नेक्स्ट हम बात करते हैं लिक्विडिटी की। तो एक Index Fund को जब भी आप सेल करना चाहते हैं आप सेल कर सकते हैं। Index Funds के अंदर आपको लिक्विडिटी के इश्यूज नहीं आएंगे। वहीं अगर मैं ETFs की बात करता हूं तो क्योंकि ETFs को Stocks की तरह ही ट्रेड किया जाता है, एक स्टॉक को आप तभी सेल कर सकते हैं जब दूसरी साइड पे उसका कोई बायर बैठा होगा। सेम इसी तरीके से अगर आप अपने ETFs के यूनिट्स को सेल करना चाहते हैं तो आप उन्हें तभी सेल कर सकते हैं जब दूसरी साइड पे एक बायर बैठा होगा आपसे उन यूनिट्स को बाय करने के लिए। और अगर किसी ETF का रियल टाइम एनएवी चल रहा है वन सिक्सटी रुपीज़ का, तो ज़रूरी नहीं है कि आप उस ETF को वन सिक्सटी रुपीज़ में ही सेल कर पाएंगे। हो सकता है कि जो बायर दूसरी साइड पे बैठा है वो वन सिक्सटी रुपीज़ की जगह वन फिफ्टी फाइव रुपीज़ में ही बाय करना चाहता है। तो यहाँ पर बाय और सेल के बीच में डिफरेंसेस भी आ जाते हैं, जहाँ पर आपका थोड़ा सा लॉस हो सकता है। और इवन ETFs के केस में ये भी हो सकता है कि आपने ETFs के यूनिट्स बाय तो कर ली हैं, लेकिन जब आप उनको सेल करने जाते हैं तो सेल करते टाइम आप देखेंगे कि दूसरी साइड हो सकता है कि कोई बायर ही ना बैठा हो। अब क्योंकि बायर ही नहीं है तो आप इन यूनिट्स को सेल कैसे करेंगे? तो लिक्विडिटी के इश्यूज ETFs में आ सकते हैं, लेकिन Index Funds में कोई लिक्विडिटी के इश्यूज नहीं होते।
इसलिए इस वाले पॉइंट का विनर होगा Index Fund, तो हम इसको यहाँ पर एक पॉइंट और देंगे। तो ये थे वो डिफरेंट पैरामीटर्स जिनके बेसिस पे मैंने यहाँ पर Index Funds और ईटीएफ्स को कंपेयर किया है। मैंने यहाँ पर अपनी पूरी कोशिश करी है कि मैं बिल्कुल अनबायस तरीके से इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस आपको दिखाऊं। आई होप कि मैंने यहाँ पर most of the points cover किए हैं। अगर कोई पॉइंट मिस हो गया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फाइनली अगर हम स्कोर कार्ड पर नजर डालें तो Index Fund को स्कोर मिला है नाइन का और ईटीएफ्स को स्कोर मिला है सेवन का। तो जो भी पैरामीटर्स मैंने यूज़ किए हैं कंपेयर करने के लिए, उनमें जो विनर बना है वो बना है Index Funds. लेकिन बात अभी खत्म नहीं हुई है, अब हम बात करते हैं इस वीडियो के फाइनल पॉइंट्स की। तो फाइनली अगर हम मोटी-मोटी बातों पे नज़र डालें तो अगर हम सबसे पहले एक्सपेंस रेशियो को देख लेते हैं तो ईटीएफ्स का एक्सपेंस रेशियो कम तो होता है, लेकिन ईटीएफ्स में बाय और सेल के टाइम पे आपको एडिशनल चार्जेस पे करने पड़ सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ईटीएफ्स के अंदर एसआईपी का ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, यानी कि आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स को ऑटोमेट नहीं कर सकते। अब देखिए, जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स होते हैं ये जनरली अपनी इन्वेस्टमेंट्स करते हैं एसआईपी के थ्रू, क्योंकि एसआईपी एक ऑटोमेटेड प्रोसेस होता है, उसमें आपका समय खर्च नहीं होता है और आप ज़्यादा डिसिप्लिन तरीके से अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर पाते हैं। और ये डिसिप्लिन ही है जिसकी वजह से ये डिसाइड होता है कि फाइनली आपके पास 10 साल बाद, 15 साल बाद या 20 साल बाद कितना पैसा होगा, जो कि ईटीएफ्स के केस में मुझे लगता है कि इस डिसिप्लिन को फॉलो कर पाना मुश्किल होता है, क्योंकि वहाँ पर आपको अपनी इन्वेस्टमेंट्स मैनुअली करनी पड़ती हैं। और जहाँ पर भी मैनुअल की बात आएगी, आप जाएंगे ETF में इन्वेस्ट करने के लिए, आप देखेंगे कि मार्केट आज हाई चली गई है, तो हो सकता है कि आप ETF में इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि आप वेट करेंगे मार्केट के वापस नीचे आने का, यानी कि आप मार्केट को यहाँ पर टाइम करने की कोशिश करेंगे, which is again a big problem. But finally मैं यहाँ पर ये मानता हूँ कि एक Index Fund में अपना पैसा इन्वेस्ट करना या फिर एक ETF में अपना पैसा इन्वेस्ट करना, ये टोटली एक इन्वेस्टर की पर्सनल चॉइस है। अगर आप एक एक्सपीरियंस इन्वेस्टर हैं और अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ETF आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप एक लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ईटीएफ्स में इन्वेस्ट करने के बजाय आपके लिए बेटर होगा कि आप एक Index Fund में ही अपना पैसा इन्वेस्ट कर लें। यहाँ पर इन दोनों ही इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस में से कोई भी गलत या सही नहीं है, क्योंकि ये टोटली इन्वेस्टर की अपनी प्रायोरिटीज़ और उसके इन्वेस्टमेंट के तरीके पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर पर्सनली मैं अपनी बात करूं कि मैं अपना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए इन दोनों में से किसको प्रीफर करूंगा, तो मैं प्रीफर करूंगा Index Funds को, क्योंकि सबसे पहली चीज़ तो ये कि मैं लॉन्ग टर्म को टारगेट करना चाहता हूँ। दूसरी चीज़ ये कि मैं चाहता हूँ कि मेरी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो ऑटोमेटेड तरीके से होती रहें, मुझे मैनुअली जा जा के हर महीने किसी पर्टिकुलर डेट पे इन्वेस्टमेंट्स ना करनी पड़े, क्योंकि ऑब्वियसली इससे मेरा समय भी बचेगा और मैं ज़्यादा डिसिप्लिन तरीके से अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर सकता हूँ। अगर मुझे हर महीने पंद्रह हज़ार रुपये किसी Index Fund में इन्वेस्ट करने हैं तो एसआईपी के थ्रू वो पंद्रह हज़ार रुपये इन्वेस्ट हो ही जाएंगे, अनटिल एंड अनलेस मैं उनको मैनुअली जाके रोकना चाहूँ। अगर मुझे शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट्स करनी ही होगी तो मैं ईटीएफ्स में इन्वेस्ट क्यों करूंगा? मैं अपने लिए खुद से स्टॉक पिकिंग करके उन स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट्स कर सकता हूं, वहां से पैसा बना सकता हूं। मेरे ख्याल से वो ऑप्शन मेरे लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही है तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे ज़रूर बताएं और चैनल को SCRIBE करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.